अगर आप अपने Facebook account को hack होने से बचाना चाहते हैं या आप यह जानना चाहते हैं कि आपका Facebook account hack है या नहीं, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप यह कैसे पहचान सकते हैं कि आपका Facebook account कोई और चला रहा है कि नहीं। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वह कौन सा तरीका है जिससे आप अपने Facebook account को hack होने से बचा सकते हैं। तो गाइस इसके लिए सिंपली आपको अपने Facebook एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। ओपन करने के बाद गाइस आपको सबसे ऊपर राइट कॉर्नर में थ्री लाइन्स दिखाई देंगी, इस पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करते ही गाइस आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको फिर से सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई देगा where you are log in. जब आप इसके सी ऑल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो गाइस ये आपको ये बता देगा कि आप किस जगह से अपने Facebook account को लॉगिन किए हैं। तो आप यहाँ से आप इजीली पता कर सकते हैं कि आपका Facebook account कौन कौन चला रहा है, उसकी एग्जैक्ट लोकेशन आपको यहाँ से पता चल जाएगी। अगर आपने किसी दूसरी जगह से अपने Facebook account को लॉगिन नहीं किया है तो आप यहाँ से इसको लॉग आउट कर सकते हैं। लॉग आउट करने के लिए गाइस आपको सिंपली यहाँ पे लॉग आउट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर गाइस आप यह चाहते हैं कि आपका Facebook account कोई भी हैक ना करे तो गाइस आप थोड़ा सा यहाँ से पीछे जाएंगे तो गाइस आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो गाइस आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा जहाँ पर आपको सेलेक्ट सिक्योरिटी मेथड दिए जाएंगे। गाइस इस ऑप्शन को एक्टिवेट करने के लिए आपको ये बेनिफिट मिलेगा, जब भी आप अपने Facebook account को लॉगिन करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक सिक्स डिजिट का कोड आएगा। जब भाई आप कोड डालेंगे तभी आप लॉगिन कर पाएंगे। अगर आपका पासवर्ड किसी दूसरे बंदे को पता भी है तब भी आप लॉगिन नहीं कर पाएगा वो, जब तक का आपका मोबाइल का नंबर का वह कोड ना डाले। गाइस जब आप टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को ऑन कर लेंगे तो आपको यह बेनिफिट मिलेगा, जब आप अपने Facebook account को किसी भी जगह से लॉगिन करेंगे तो उसके लिए आपके मोबाइल नंबर पर सबसे पहले एक सिक्स नंबर का डिजिट कोड आएगा, जिसको आप डालने के बाद ही आप अपने Facebook account को लॉगिन कर पाएंगे। अगर आपका Facebook account का पासवर्ड किसी और को पता है तब भी वह लॉगिन नहीं कर पाएगा जब तक कि आप अपना कोड नहीं डाल दें उसमें। तो गाइस इसके लिए सिंपली आपको टेक्स्ट मैसेज के एस एम एस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर गाइस आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस सबसे ऊपर आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद गाइस आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर गाइस आपको यहाँ पर अपने Facebook account का पासवर्ड एंटर करना होगा। फिर गाइस इसके बाद आपको कंटिन्यू के ऑप्शन कर देना होगा। ये गाइस ये मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरा already two factor authentication on है। आप इस तरीके से आप अपने Facebook account को hack होने से बचा सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर करें।